Hello guys तो आज की जो वीडियो है, वो वीडियो है कि Romania में जो भी university है, बुखारेस्ट हो गया, बुखारेस्ट, क्रायोवा, सिबियू, क्लूज, बहुत सारी ऐसी university हैं तो उनमें admission कैसे लें, आपको कैसे अप्लाई करना होगा, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए और कितना टाइम लगेगा, कब पोर्टल खुलेंगे तो वो सारा कुछ आज इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। और एक बात और मैं आपको बता दूँ, आपको किसी भी agent की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको खुद अप्लाई करना होगा। और मैं सारा प्रोसेस बताता हूँ आपको कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हो, क्या डॉक्यूमेंट। तो सबसे पहले आपको जो भी university में अप्लाई करना है, उस university की जो वेबसाइट है उस पर जाना है। जाके सबसे पहले आपको ईमेल क्रिएट करनी है। जैसे ही आप ईमेल बनाओगे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप सारा उसकी डिटेल देख सकते हो। और डॉक्यूमेंट की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको टेंथ का सर्टिफिकेट यानी मार्कशीट, टेंथ की, अलेवन और ट्वेल्व की मार्कशीट चाहिए। प्लस इनका क्या है, ये सारी की सारी मार्कशीट ट्रांसलेटेड होनी चाहिए रोमानियन भाषा में, जो यहाँ की भाषा है ट्रांसलेटेड होनी चाहिए। और यहाँ पर मैं एक बात और बता दूँ, कितना गैप होना चाहिए। गैप का मैटर नहीं करता, अगर आपका लक अच्छा है तो गैप मैटर नहीं करता। तीन या चार साल कितना भी गैप हो, अगर आप ट्राई करते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा चांस रहते हैं admission मिलने के। आपने जो ट्वेल्थ किया है, ट्वेल्थ अलेवेंथ, वो इंग्लिश मीडियम में होना चाहिए, क्योंकि वो लेटर देना पड़ता है, रिकमेंडेशन लेटर्स होते हैं तो वो आपको दिखाने पड़ते हैं। अगर नहीं है आपके पास तो यूपी बोर्ड से हो आप या फिर हिंदी बोर्ड से, जिस भी क्षेत्र से हो, तो आप उनको फेक भी बनवा सकते हो, उसमें कोई इशू ना होगा। आप फेक बनवा बनवा के आप उनको लगा सकते हो। और आगे बात करते हैं क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। इसके आगे आपको डॉक्यूमेंट चाहिए पासपोर्ट, पासपोर्ट तो मेन चीज़ है, और आपका बर्थ सर्टिफिकेट, और तीसरा डॉक्यूमेंट आपको चाहिए एम ओ आई लेटर। मैं इसका फुल फॉर्म भी बता दे रहा, अगर आपको पता ना हो, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन सर्टिफिकेट। तो ये आपको इसके बाद आपको पीसीसी चाहिए और सीवी चाहिए। इसके बाद आपको चाहिए मोटिवेशन लेटर और लेटर ऑफ रिकमेंडेशन, ये हो गया। इसके बाद आपको चाहिए हेल्थ इंश्योरेंस, ये भी आपको बनवाना होगा। इसके आगे बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट दिखाना पड़ेगा और बैंक अकाउंट में चार लाख प्लस पैसे होने चाहिए और अपना खुद का भी दिखाना पड़ेगा और जो सपोर्टर है उसका भी दिखाना पड़ेगा। और गाइज़ लास्ट में मैं बताऊंगा जो भी मार्कशीट है वो अपोस्टाइल होनी चाहिए और ट्रांसलेटेड तो मैंने ऑलरेडी बता दिया, रोमानियन में ट्रांसलेटेड होनी चाहिए प्लस अपोस्टाइल होनी चाहिए, क्योंकि बिना अपोस्टाइल के यहाँ पर आके कराना पड़ेगा तो बहुत महंगा पड़ेगा, इसलिए वो अपोस्टाइल होनी चाहिए, वहीं से ठीक रहता है इंडिया से। इसके बाद आप अप्लाई कर सकते हो। और गाइस जैसे ही क्रायोवा क्रायोवा university और बुखारेस्ट है, क्लूज है, ऐसी यूनिवर्सिटी मेडिसिन या जो भी फील्ड में आप जाना चाह रहे हो, जैसे पोर्टल खुलता है तो मैं वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको एक एक चीज़ दिखाऊंगा, ऐसे ऐसे स्टेप बाय स्टेप आप वहां से अप्लाई कर सकते हो। और जुलाई के एंड तक आपको क्या होता है, आपको रिजल्ट मिल जाएगा, एक्सेप्टेंस लेटर मिल जाता है जुलाई के एंड तक। काफ़ी स्टूडेंट के एसएमएस आए थे, वो कमेंट भी किए थे और उन्होंने मेरे को पर्सनली भी एसएमएस किए थे, तो फाइनली मैंने वीडियो बना दी। और गाइस ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, और अगर आपको मेरे से बात करनी है तो आप मेरे को सोशल मीडिया इंस्टाग्राम फेसबुक के थ्रू आप मेरे से बात कर सकते हो। मैं अपना आईडी मेंशन करूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Thanks for watching.